और एक बड़ी ख़बर आपको उतादे केंद्रे मंत्री शांतनू ठाकुर को धमकी भरा पत्र मिला है। और इसके बहुत ही कंभीर परिणाम होंगे और ठाकुर बाडी में शांतनू ठाकुर का घर जला दिया जाएगा इस तरीके की धमकी दी गई। आपको पूरे देश भर में आगजनी की धमकी जो है वो दी गई है। पूरे ने मुसल्मानों पर अत्याचार होगा तो पूरा देश चलेगा ये भी कहा गया है। ठाकुर बाडी में शांतनू ठाकुर का घर जुलाने के धमकी भी इस लेटर में दी गई है। बंगाल में नर्सी लागों होते ही हाफिस सईथ के निर्देश पर अपना काम शुरू कर देंगे। ये भी लिखा गया है। धमकी बराई ये पत्र उत्तर 24 पर गणा के हादेपूर गाउ से भीज़ा गया। दावा किया जा रहा है कि इभीते करीब 4 दशक में पूरवांचल में ये पहला ऐसा लोगसबा चुनाव होगा जो बाहु बलियों के प्रभाव से मुक्त होगा। क्योंकि दावा किया जाता था कि पहले माफिया डॉन मुख्तार और अतीक अहमद अपने प्रभाव वाली सीटों पर चुनाव में जम कर धांदली करते थे और अपने समर्थकों और करीबियों को जित्वाने के लिए हर हद कंडा अपनाते थे दावा किया जाता है कि मुख्तार अंसारी या अतीक अहमद भले ही लंबे वक्त से जेल में बन थे लेकिन हर चुनाव पर उनका प्रभाव रहता था कहते हैं कि एक वक्त पूर्वानचल के कमसकं बारा जिलों में इन दोनों गैंक्स्टरों की तूती बोलती थी और दावा किया जाता है कि मुख्तार और अतीक के प्रभाव वाले इन जिलों में सियासत में पत्ता भी उनसे पूछ कर ही हिलता था और सियासी बढ़त बनाने के लिए उत्तर प्रदेश के तमाम सियासी दल भी इनका साथ लेने में चकते नहीं थे लेकिन वक्त बदलने के साथ ही पूर्वानचल की सियासत बदल गई 2024 के लोगसभा चुनाव से पहले जेल में मुखतार अंसारी की हार्ट अटैक से मौत हो गई जो कि पिछले साल प्रियाग राज के माफिया सरगना अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी और इसी वज़े से दावा किया जा रहा है कि खरीब चार दशक बाद पूर्वानचल में लोगसभा चुनाव बाहु बली मुक्त चुनाव होगा और एक बड़ी खबर आप पोता दे दिली शराग गोटाला केस में अर्विन केज्रिवाल की गिरफतारी को चुनावती देने वाली आच्चिका पराज दिली हाई कोट अपना फैस्वा सुनाई की दिली शराग गोटाला केस से जोड़े हुए मनी लॉन्विन के मामले में इडी ने 21 मार्च को अर्विन केज्रिवाल को गिरफतार किया था अभी वो न्याई खिरासत में तेहाड जेल में बंद है अर्विंद के जिवाल की तरफ से गिरफतारी के खिलाद दिली हाई कोट में याचिका लगाई गई थी दिली हाई कोट ते तीन अपरेल को सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था दोपेर करीबं धाई बजे फैसला आ सकता है बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं जहाँ पर आज दिली हाई कोट अपना फैसला सुनाई गया लगे इस पूरे मामले पर सुनवाई पहले ही हो चुकी है और फैसला सुरक्षित रखा गया था लेकिन अब इस पूरे मामले पर आज फैसला आएगा और देखने वाली बात होगी क्या खिर क्या कुछ फैसला आता है क्योंकि जिस तरीके से एडी की तरफ से गिरफतारी की गई है उसको लेकर इस पूरे मामले में सुनवाई कुई तो देखें ये भी आपको बता रहें ईडी की तरफ से क्या कुछ अपील की गई है और केजरिवाल का पक्ष क्या कुछ आए इदी साफता और पर करें कि रिश्वत के लिए शराब नीती में बदलाव किया गया केजरिवाल का पक्षे की चुनाव के लिए गिरफतारी पर जो है उन्होंने सवाल उठाए हैं आम आदमी पार्टी का ये भी कहना है कि आम आदमी पार्टी को चुनाव लड़ने से रोका जा रहा है तो एडी कहरें कि आप एक राजवते कदल है लेकिन पैसे से चुनाव लड़ा गया साथी केजरिवाल का ये भी कहना है कि शुरुवाती बयान में कई ना कई जो है अलग-अलग बातें इंस्क्रॉप्टेड है केजरिवाल की गिरफतारी ये उनके वकील कह रहे और चुनाव के बीच गिरफतारी पर सवाल उठे आम आदमी पार्टी को तोड़ने की कोशिश जो है वो की जा रही है अब ऐसे में सबज़े दिली हाई कोट जब आज फैसला सुनाएगी तो इन तमान दलीलों के इसाफ सुनाएगी जो ये पहले दलील दी गई थी केजरिवाल की तरफ से भी और दूसरी तरफ एडी की तरफ से भी अब ऐसे में क्या जिवराहत मिल पाएगी नहीं मिल पाएगी इसके लिए इंतजार करना होगा दिली में हुई शराब गोटाले पर बीजेपी सांसद मनुच तिवारी का बयान सामने है उन्होंने कहा है कि जाच एजंसिया गोटाले की जाच में जुटी है अर्विंद केजरिवाल ने शराब गोटाले में आतिशी और सौरब भार्दवाज का नाम लिया और इस गोटाले में शामिल किसी भी आरूपी को बक्षा नहीं जाएगा तो मनुष्टिवारी की तरफ से कागे कि देके केजरिवाल ने ही आतिशी का नाम लिया है तक तो पहुँचने की कोशिस करेगी ही जाच एजेंसी अब रही बात कि इस शराब घोटाले में आतिसी और सरोभारद्वाज आप दोनों का नाम अर्विंद केजरिवाल जी ने दिया और आतिसी जी ने अपने प्रिस कॉन्फरेंस में दुरगेश पाठक और आगव चड़ाजी का नाम दिया तो मेरा मानना है कि जब यो लोग खुद ही बता रहें कि इस गोटाले में ये ये भी हैं तो जाँच एजनसी को ये जाँच को करनी पड़ेगी और मेरा मानना है कि जो निर्दोस है वो सत्य थोड़ा देर परिसान हो सकता है लेकिन जो दोशी है वो बचना नहीं चाहिए नैशनल कॉन्फरेंस के अध्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने नियूज 18 इंडिया से खास बादशीत की आई एंडिया ये गटबंदन की चुनावी रणनीती और बीजेपी के खिलाफ चुनावी मैदान में क्या है तैयारी इस मुद्धे पर उन्होंने खुल कर बात चुईत की महबुबा मुफ्ती से बात क्यू नहीं बनी क्यूंकि आप यंग है वो भी यंग है के दोनों अपनी पार्टियों का मोर्चा संभाल चुके हैं, कहां केमिस्ट्री में गरबर हो गई, मैथमेटिक्स में गरबर हो गई, कहां? केमिस्ट्री में कोई गड़बर नहीं, मैथमेटिक्स में परिशानी ये रही कि तीन सीटे पहली नैशनल कॉंफरेंस के पास थी, तीन सीटों पर हमें बात करनी थी, जिन तीन सीटों पर हमने कॉंग्रिस से बात की उन पर महभूबा मुफ्ती का कोई खास असर असूख है न हैं, उसमें फिर हम पीडीपी के साथ मिल के एलेक्शन लडने की कुंजायस जो है, उस पर हम बात कर सकते हैं, लेकिन जाहिर सी बात है कि पीडीपी को वो बात सूट नहीं कर गई, उन्होंने कश्मीर की तीन सीटों पर अपने एलान किये हैं, उम्मीदवारों के, अब हार मान चुकी है, आपको लग रहा है कि आप लोग टफ कंटेस्ट दे पाइंगे? कश्मीर की तीन सीटों पर भी उनकी नजर है, उस पर भी हम बीजेपी को शिकस दिलाएंगे, वो तो कह रहा है, तो बीजेपी तीन सो सदर के पार है, प्रधान मंतरी बनने जाने है, मोदी जी, ये क्यों मुसलिम लीक से कहीं उठा रहे हैं, कुछ कहीं ममता बनर जी उठा नहीं करता, वो लीडरों के तरफ से पहले ही ऐलान करना कि वोटर क्या करने जा रहा है, वोटर जो है, जब तक पोलिंग बूथ में नहीं जाते, तब तक ये कहना कि हमें पहले ही से पता है, ये क्या करेंगे, ये खतरे से खेलने के बराबर है, मुझे नहीं लगता है कि प पीजेपी को जितनी सीटों की उमीद है उतनी सीटों पर वो शायद नहीं आए डावा किया जा रहा है कि बीते करीब चार दशक में पूरवांचल में ये पहला ऐसा लोकसभा चुना कर दो कि अगार रहा है आए लोकस्ट कर दो बाद सकता है रहा है